Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 13 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। Mount Merapi, Mount Sinabung, Mount Semeru, Mount Agung और Mount Krakatoa are located in which country? तो Mount Merapi, Mount Sinabung, Mount Semeru, Mount Agung, Mount Krakatoa और माउंट तंबोरा किस देश में स्थित हैं ये आपको बताना है। इटली, जापान, इंडोनेशिया या फिर फिलीपींस। आपको बता दें काफ़ी महत्वपूर्ण वोल्केनोज हैं ये और कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। इनमें से कोई एक तो पूछ लिया जाता है अगर वोल्केनो से संबंधित कोई क्वेश्चन बनता है तो। आंसर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। खास करके माउंट मेरापी और माउंट सेमेरू और माउंट सिनाबंग, इनमें से पूछा जाता है। Bhupendra Patel was sworn in as the 18th Chief Minister of Gujarat. The BJP registered a historic mandate in Gujarat elections this time by clinching 156 of the 182 total seats. So Bhupendra Patel ने गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। भाजपा ने इस बार गुजरात चुनाव में कुल 182 सीटों में से 156 सीट्स जीतकर ऐतिहासिक जनादेश दर्ज किया है। इस तरह से सही आंसर ऑप्शन डी है। आपको जानना चाहिए भूपेंद्र पटेल जिनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है घाटलोडिया, ये eighteenth chief minister of Gujarat बने हैं, इन्होंने शपथ ली है। आपको बता दें इनके अलावा 8 other cabinet ministers, 2 minister of state with independent charge and 5 minister of state ने भी शपथ ली है गांधीनगर में। इनको शपथ दिलाई है गुजरात गवर्नर आचार्य देवव्रत ने। आपको जानना चाहिए भारतीय जनता पार्टी ने 182 टोटल सीट्स में से 156 सीट्स जीती हैं, जो कि गुजरात के इतिहास में किसी भी पार्टी द्वारा सबसे ज़्यादा जीती हुई सीट्स हैं। नीचे टेबल बनी है, इसमें आप पार्टी के हिसाब से कितनी सीट्स जीती हैं ये भी देख सकते हैं।
Ninth World Ayurveda Congress inaugurated in which state? नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए गोवा है। आपको जानना चाहिए ninth World Ayurveda Congress and Arogya Expo 2022 ये पणजी गोवा में इनॉग्रेट किया गया। इसका थीम रहा आयुर्वेदा फॉर वन हेल्थ। आपको जानना चाहिए third edition of Ayushman comic book series भी इस मौके पर रिलीज़ की गई। एक एमओयू भी साइन किया गया All India Institute of Ayurveda और Rosenberg European Academy of Ayurveda Germany के बीच में to facilitate advance studies in traditional Indian medicine systems. आपको जानना चाहिए साल 2015 में यूनाइटेड नेशंस ने डिसाइड किया था कि 21 जून को international day of yoga celebrate किया जाएगा। साथ ही आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा 2014 में सेटअप किया गया था और हर साल 23 अक्टूबर को आयुर्वेदा डे हम सेलिब्रेट करते हैं। तो ये सभी जानकारी महत्वपूर्ण है। Who has been appointed as the chair of B twenty India? B twenty India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है एन चंद्रशेखरन। आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Tata Sons chairman N Chandrasekaran इनको chair of B twenty India नियुक्त किया है। तो भारत की जो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी है उसके दौरान जितना भी बिजनेस एजेंडा है उसका नेतृत्व एन चंद्रशेखरन करने वाले हैं। आपको बता दें कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री यानी कि सी आई आई इसको B twenty India secretariat appoint किया गया है भारतीय सरकार के द्वारा। तो जितना भी बी ट्वेंटी इंडिया प्रोसेस है उसको लीड करेगा कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। आपको जानना चाहिए सी आई आई ने ये बी ट्वेंटी इंडिया सेक्रेटेरिएट का चार्ज 1 दिसंबर 2022 को एज्यूम कर लिया है। और अगर हम बी ट्वेंटी यानी कि बिजनेस ट्वेंटी की बात करें, इसकी स्थापना 2010 में हुई थी और ये official G twenty dialogue forum है जो कि ग्लोबल बिजनेस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है। Who has been named chairman of the National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD? National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है साजी केवी। तो आपको जानना चाहिए केवी साजी या फिर साजी केवी इनको चेयरमैन नियुक्त किया गया है National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD का। इससे पहले ये 21 मई 2020 तक नाबार्ड में डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर के तौर पर कार्यरत थे। आपको बता दें ये गोविंद राजुलु चिंताला को रिप्लेस कर रहे हैं। नाबार्ड की अगर हम बात करें, आप सभी जानते हैं regional rural banks and cooperative banks के लिए ये रेगुलेटरी बॉडी है। Ministry of Finance Government of India के तहत आती है।
इसकी स्थापना बी शिवरामन कमेटी की रिकमेंडेशंस पर 12 जुलाई 1982 को हुआ था और जो हमारी उस वक्त की लेट प्राइम मिनिस्टर रही इंदिरा गांधी, इनके द्वारा 5 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को नाबार्ड को देश को समर्पित कर दिया गया। आपको बता दें नाबार्ड ने agriculture credit department and rural planning and credit cell of RBI and agriculture refinance and development corporation इनको रिप्लेस किया था। आपको बता दें 100 करोड़ रुपए की इनिशियल कैपिटल से नाबार्ड को सेटअप किया गया था और इसकी पेड अप कैपिटल इस वक्त 17,080 करोड़ रुपए है। इसका हेड ऑफिस मुंबई में है और सभी स्टेट्स में इसके रीजनल ऑफिसेज हैं। साथ ही एक स्पेशल सेल भी है श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर में। Who has become India seventy seventh chess grand master? Bharat के सतहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option B Aditya Mittal. तो मुंबई के आदित्य मित्तल 16 साल के हैं ये ये इंडिया के सतहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। स्पेन में एक टूर्नामेंट चल रहा है, उसके दौरान आपको जानना चाहिए ग्रैंड मास्टर बनने के लिए three G M norms secure करने पड़ते हैं, साथ ही 2500 E L O points rating भी क्रॉस करनी पड़ती है। आपको जानना चाहिए इस बार 2022 में फाइव इंडियंस ग्रैंड मास्टर बने हैं, जिनमें कि भारत सुब्रमण्यम, राहुल श्रीवास्तव, वी प्रणव एंड प्रणव आनंद भी शामिल हैं। Which batsman has become the youngest and the fastest cricketer to score an ODI double century and the first to convert a maiden ODI century to a double century? कौन सा बल्लेबाज एक दिवसीय दोहरा शतक बनाने वाला सबसे कम उम्र का और सबसे तेज क्रिकेटर बन गया है और पहला एक दिवसीय शतक को दोहरे शतक में बदलने वाला भी पहला खिलाड़ी बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा ईशान किशन। तो आप सभी जानते हैं इंडियन बैट्समैन ईशान प्रणव किशन 24 साल के हैं। इन्होंने 131 बॉल्स में 210 रन्स स्कोर किए हैं। बांग्लादेश के खिलाफ जो वनडे इंटरनेशनल मैच हुआ जाहुर अहमद चौधरी स्टेडियम चटगांव में, यहाँ पर आपको जानना चाहिए इसी के साथ ही youngest and the fastest cricketer बन गए हैं जिन्होंने one day international double century बनाई है। साथ ही पहले बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने अपनी पहली जो वनडे इंटरनेशनल सेंचुरी है उसको डबल सेंचुरी में कन्वर्ट किया है। तो ये 126 डिलीवरीज पर इन्होंने अपने 200 रन का आंकड़ा छुआ और क्रिस गेल का जो रिकॉर्ड था 138 बॉल्स पे उन्होंने 200 रन बनाए थे, उसको भी तोड़ दिया है। आपको जानना चाहिए फोर्थ इंडियन बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने वनडे में डबल सेंचुरी बनाई है। इनसे पहले रोहित शर्मा, वीरेंद्र सहवाग और सचिन तेंदुलकर भी स्कोर कर चुके हैं। अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये सेवन्थ बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने डबल सेंचुरी बनाई है। आपको बता दें गेल, मार्टिन गप्टिल और फ़खर जमान भी इंटरनेशनल लेवल पर 200 रन स्कोर कर चुके हैं। नीचे लिस्ट दी गई है, इसमें भी आप देख सकते हैं।
Paisa Bazaar and which bank announced the launch of a new co created credit card Duet. Paisa Bazaar और किस बैंक ने एक नया सहनिर्मित क्रेडिट कार्ड डुएट लॉन्च करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option B RBL bank है। आपको जानना चाहिए पैसा बाजार और आरबीएल बैंक इन्होंने एक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है जिसका नाम डुएट है। आपको बता दें इसमें कैशबैक ऑफर्स भी दिए जा रहे हैं। यदि आप कोई परचेस करते हैं इस कार्ड के थ्रू तो आपको कैशबैक मिलता है। साथ ही लाइन ऑफ क्रेडिट भी आरबीएल बैंक इसमें प्रोवाइड कराता है, जिसके तहत आपके बैंक अकाउंट में जो राशि है, जो मनी है, वो इंस्टेंट ट्रांसफ़र कर दी जाती है। आपको बता दें ये एक life time free credit card है आरबीएल बैंक की ओर से। आरबीएल बैंक की अगर हम बात करें MD and CEO R Subramanya Kumar है, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। इसकी टैगलाइन है अपनों का bank. Trucknetic has partnered with which bank to offer comprehensive digital banking, logistics, value-added services to SMEs across the country? Trucknetic ने देश भर में एमएसएमईज को व्यापक डिजिटल बैंकिंग, लॉजिस्टिक्स, मूल्यवर्धित सेवाओं की पेशकश करने के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option A DBS bank है। तो ट्रकनेटिक जो कि आप उबर की तरह समझ सकते हैं, ट्रक्स के लिए, ट्रक्स के लिए उबर्स की तरह आप इसको समझ सकते हैं। तो ट्रक ट्रक ट्रकनेटिक इसने डीबीएस बैंक के साथ पार्टनरशिप की है और इसको अपना बिजनेस क्लास प्लेटफॉर्म पर लॉजिस्टिक पार्टनर नियुक्त किया है, जिसके तहत जो डीबीएस बैंक है ये जो एसएमईज हैं उनको digital banking, logistics, value added services provide कराएगा। आपको जानना चाहिए डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड के बारे में। इसके MD and CEO Surojit Shome है। हेडक्वार्टर्स भारत में इसका मुंबई में है। टैगलाइन है live more bank less. Honda Power Pack Energy India Private Limited and which metro announced the launch of open battery swap service. Honda Power Pack Energy India Private Limited और किस मेट्रो ने ओपन बैटरी स्वैप सेवा शुरू करने की घोषणा की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है बेंगलोर मेट्रो। तो आपको जानना चाहिए Honda Power Pack Energy India Private Limited जो कि एक बैटरी सर्विस सब्सिडरी है होंडा मोटर लिमिटेड की, इन्होंने Bangalore metro rail corporation limited BMRCL या फिर नमो मेट्रो हम कहते हैं बेंगलोर की मेट्रो को, इनके साथ एमओयू साइन किया है और Honda e swap services launch की है BMRCL metro stations पर। Which airline signed a general sales agreement with EaseMyTrip to sell tickets and provide other services to passengers in Saudi Arab? Saudi अरब में यात्रियों को टिकट और अन्य सेवाओं के लिए किस एयरलाइन ने ईज माई ट्रिप के साथ एक सामान्य बिक्री समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है गो फर्स्ट।
तो आपको जानना चाहिए गो फर्स्ट इसने एक जनरल सेल्स एग्रीमेंट साइन किया है ईज माई ट्रिप के लिए, ईज माई ट्रिप के साथ, जिसके तहत जो पैसेंजर्स हैं सऊदी अरब के लिए उनको जो है टिकट्स बेचे जा सकते हैं और, और कई तरह की सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकती हैं। आपको जानना चाहिए गो फर्स्ट जो कि गो एयर के नाम से जिसकी स्थापना की गई थी, एक Indian ultra low cost airline है और ये मुंबई बेस्ड है। आपको बता दें इसके जो ओनर हैं ये वाडिया ग्रुप है। ईज माई ट्रिप की बात करें तो एक इंडियन ऑनलाइन ट्रैवल कंपनी, आप सभी जानते हैं, इसकी स्थापना साल 2008 में निशांत पिटी, रिकांत पिटी और प्रशांत पिटी द्वारा की गई थी। इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और आप सभी जानते हैं कि ये hotel bookings, air tickets, holiday packages, bus bookings ये सब प्रोवाइड कराता है। ईज माई ट्रिप एक और कारण से चर्चा में रहा, इसने गुजरात की जो गिफ्ट सिटी बेस्ड एक नूतन एविएशन है इसमें इन्वेस्ट किया है और इसको एक्वायर भी किया है। Which state or UT has been awarded first prize in the category for Ayushman Bharat Health Account ID generation? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता आईडी बनाने की श्रेणी में प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सही answer option D Jammu and Kashmir है। तो आपको जानना चाहिए, देखिए universal health coverage day 2022 इसका सेलिब्रेशन 10 और 11 दिसंबर को किया गया international cooperation and conclave centre Varanasi Uttar Pradesh में। इसी दौरान जो जम्मू एंड कश्मीर है इसको फर्स्ट प्राइज दिया गया in the category for Ayushman Bharat health account ID generation और सेकंड प्राइज दिया गया in the category for tele consultation. A farm in which state has become the first seed farm in the country to achieve carbon neutral status? किस राज्य का एक फार्म कार्बन तटस्थ स्थिति प्राप्त करने वाला देश का पहला बीज फार्म बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए केरल है। आपको जानना चाहिए state seed farm Aluva near Kochi Kerala, ये फर्स्ट सीड फार्म बन गया है हमारे देश में जिसने कार्बन न्यूट्रल स्टेटस प्राप्त किया है। आपको बता दें कार्बन न्यूट्रल का मतलब होता है, कार्बन न्यूट्रल इंडिकेट करता है कि एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस जो फार्म्स में की जाती हैं उसके दौरान जो एमिशन हो रहा है, जो कार्बन एमिशन हो रहा है उसको सोइल द्वारा ही एब्सॉर्ब कर लिया जाना, उसको बोलते हैं कार्बन न्यूट्रल। यानी कि आप पर्यावरण में जो है कार्बन डाइऑक्साइड एमिट नहीं कर रहे हैं एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के दौरान। नॉर्मली क्या होता है, जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस हैं उनके द्वारा a lot of carbon dioxide emit की जाती है। साइंटिफिक स्टडीज़ के द्वारा ऐसा बताया गया है कि इंडिया का जो national green house gas emission है उसमें 14% जो कंट्रीब्यूशन है ये एग्रीकल्चर एंड लाइवस्टॉक के द्वारा किया जाता है। आपको बता दें जो total amount of carbon emission है इस फार्म द्वारा एलुआ नियर कोच्चि द्वारा पिछले एक साल में ये 43 टन रहा है, लेकिन जो इसका ओवरऑल प्रोक्योरमेंट है ये 213 टन रहा है। इस तरह से इसने कार्बन न्यूट्रल स्टेटस प्राप्त किया।
The central government has approved the National Mission on Natural Farming as a separate scheme with an expenditure of 1584 crore rupees. केंद्र सरकार ने प्राकृतिक खेती पर राष्ट्रीय मिशन को पंद्रह करोड़ रुपए के व्यय के साथ एक अलग योजना के रूप में मंजूरी दी है। आपको जानना चाहिए कि नई दिल्ली में National Conference on Soil Health Management for Sustainable Farming इसको इनोग्रेट किया गया एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा। आपको बता दें ये जो कॉन्फ्रेंस रही इसको नीति आयोग ने जीआईज़ेड जो कि Federal Ministry for Economic Cooperation and Development Germany द्वारा एफिलिएटेड है, इन दोनों के द्वारा ऑर्गेनाइज की गई। इसी दौरान नरेंद्र सिंह तोमर ने ये बताया कि सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने National Mission on Natural Farming इसको एक सेपरेट स्कीम के तौर पर अप्रूव किया है और इसमें एक्सपेंडिचर रहेगा पंद्रह सौ चौरासी करोड़ रुपए का। आपको जानना चाहिए इन्होंने ये भी अवगत कराया कि 22 करोड़ से ज़्यादा सोइल हेल्थ कार्ड्स अब तक फार्मर्स को डिस्ट्रीब्यूट किए जा सके किए जा चुके हैं टू फेजेस में। Who has been appointed as first Vice President and Chief Operating Officer at the Federal Reserve Bank of New York? New York के फेडरल रिजर्व बैंक में प्रथम उपाध्यक्ष और मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है सुस्मिता शुक्ला। तो सुस्मिता शुक्ला जो कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री से संबंधित हैं, इन्हें Federal Reserve Bank of New York में first vice president and chief operating officer नियुक्त किया गया है। आपको बता दें इस Federal Reserve Bank of New York में ये सेकंड रैंक ऑफिसर अब बन गई हैं। आपको बता दें आप सभी जानते हैं फेडरल रिजर्व सिस्टम है और जो इसका बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं ये वॉशिंगटन डीसी में जो है बेस्ड हैं। तो ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं फेडरल रिजर्व सिस्टम के यूएस के, ये बारह रीजनल रिजर्व बैंक से मिलकर बनाए, उनमें से एक है Federal Reserve Bank of New York. Who is the brand ambassador of American furniture retailer Pottery Barn? American furniture retailer Pottery Barn का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सही answer option C Deepika Padukone है। आपको जानना चाहिए American furniture retailer Pottery Barn, इन्होंने ग्लोबल पार्टनरशिप अनाउंस की है दीपिका पादुकोण के साथ, इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर साइन किया है। इसी तरह के अगर हम कुछ और ब्रांड एम्बेसडर की लिस्ट देखें तो नॉइस जो कि एक वियरेबल टेक्नोलॉजी कंपनी है, इन्होंने विराट कोहली को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है अपने स्मार्ट वॉचेस के लिए। साथ ही नायका फैशन ने जाह्नवी कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। कैच साल्ट्स एंड स्पाइसेस इन्होंने अक्षय कुमार और भूमि पेडनेकर को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। वहीं cancer hospital chain American Oncology Institute इन्होंने मैरी कॉम के साथ पार्टनरशिप की है for early detection of cancer campaign. तो ये सभी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा।
Which edition of International Film Festival of Kerala has been started at Nishagandhi Auditorium in Thiruvananthapuram? Kerala के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण तिरुवनंतपुरम के निशागांधी सभागार में शुरू किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है ट्वेंटी सेवन्थ। आपको जानना चाहिए International Film Festival of Kerala का twenty seventh edition Nishagandhi Auditorium in Thiruvananthapuram में स्टार्ट हो चुका है। इसको इनोग्रेट किया गया केरल के सीएम पिनराई विजयन ने। आपको बता दें इस फेस्टिवल में जो पाम डियोर विनिंग डायरेक्टर हैं Jean Pierre Dardenne and Luc Dardenne, इनकी जो बेल्जियन रिफ्यूजी ड्रामा है जिसका नाम है टोरी एंड लोकिटा, ये ओपनिंग फिल्म रही है इस twenty seventh International Film Festival of Kerala 2022 के लिए। आपको बता दें ये जो फेस्टिवल है इसको केरल स्टेट चलचित्र एकेडमी द्वारा होस्ट किया जाता है on behalf of Department of Culture Affairs Government of Kerala, और सबसे पहले 1996 में इसका आयोजन किया गया था कोझिकोड में। Which state cabinet approved a bill to create a Safai Karmachari commission? किस राज्य कैबिनेट ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए एक विधेयक को मंजूरी दी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए आसाम है। तो आपको जानना चाहिए आसाम कैबिनेट ने एक बिल को अप्रूव किया है जिसके तहत सफाई कर्मचारी कमीशन राज्य में क्रिएट किया जाएगा। साथ ही इन्होंने डेरगांव पुलिस एकेडमी को लचित बरफुकन पुलिस एकेडमी का नाम दिया है, रीनेम कर दिया गया है इस पुलिस एकेडमी को लचित बरफुकन पुलिस एकेडमी अब इसका नाम कर दिया गया है। आपको जानना चाहिए असम के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि स्टेट कैबिनेट जिसकी नेतृत्व चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ने की, इन्होंने जो कैबिनेट की जो मीटिंग है उसको ऐतिहासिक गांधी मंडप गुवाहाटी में आयोजित किया है। Indian Navy ships Kochi, Kavaratti and Sumedha arrived in which country to participate in the maiden international fleet review? भारतीय नौसेना के जहाज कोची, कवरत्ती और सुमेधा पहली अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू में भाग लेने के लिए किस देश पहुंचे? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी बांग्लादेश है। तो आपको जानना चाहिए Indian navy ships Kochi, Kavaratti और सुमेधा ये कोक्स बाजार बांग्लादेश पहुंचे हैं, जहां इन्होंने पहली इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू में पार्टिसिपेट किया है। आपको बता दें international fleet review Bangladesh navy यानी बीएन द्वारा कंडक्ट किया गया है। आपको बता दें ये जो इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू है जिसको कंडक्ट किया गया बांग्लादेश नेवी के द्वारा, इसका मकसद रहा जो बर्थ सेंटिनरी है father of nation Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman, इसको कमेमोरेट करना, साथ ही जो बांग्लादेश की आज़ादी की गोल्डन जुबली है उसको सेलिब्रेट करना। आपको जानना चाहिए कि इंडियन नेवी शिप कोची ये एक guided mission missile stealth destroyer है और कावरत्ती एक एंटी सबमरीन कॉर्वेट है और सुमेधा ऑफशोर पेट्रोल वेसल है।
Who won 2022 World Athlete of the Year Awards? 2022 World Athlete of the Year का पुरस्कार किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा Armand Mondo Duplantis and Sydney McLaughlin. आपको जाना चाहिए world champion American hurdler Sydney McLaughlin Levrone और Swedish pole vaulter Armand Mondo Duplantis, इन दोनों ने ही World Athlete of the Year awards जीते हैं। आपको बता दें वर्ल्ड एथलीट, वर्ल्ड एथलेटिक्स द्वारा जो एथलेटिक्स के इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाते हैं, जिनमें track and field, cross country running, road running, race walking है, इस तरह के जो इवेंट्स हैं, तो इनमें जो पूरे साल भर में जो सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करता है उसको ये अवार्ड दिया जाता है, World Athlete of the Year award. ISRO and which of the following signed an MOU to launch Space Tech Innovation Network? ISRO निम्नलिखित में से किसने space tech innovation network launch करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन, ऑप्शन बी है सोशल अल्फा। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर सी लिखा है, बी होगा, ऑप्शन बी सोशल अल्फा। तो जानेगा इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इसरो, इसने सोशल अल्फा के साथ एक एमओयू साइन किया है, जिसके तहत इन्होंने एक space tech innovation network launch किया है, जो कि इंडिया का फर्स्ट डेडिकेटेड प्लेटफॉर्म है for innovation curation and venture development for the burgeoning space entrepreneurial ecosystem. यानी कि एक इस तरह का प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको वेंचर कैपिटल भी आपको प्राप्त हो सकती है और कई तरह के इनोवेशन आइडियाज़ भी आप अपना जो है इसमें अपने रख सकते हैं। आपको जानना चाहिए जो सोशल अल्फा है ये एक multi stage innovation curation and venture development platform है for science and technology startups. Manoj Kumar इसके फाउंडर हैं। इसी तरह से आपको इसरो की एक और न्यूज़ जाननी चाहिए कि इसरो ने हाल ही में एमओयू साइन किया है Gurugram Haryana based private space firm Vyom Space Exploration and Services Private Limited के साथ। किस लिए? जो ये व्योम स्पेस एक्सप्लोरेशन है, इसका जो human and cargo transportation capsule programme है, इसके लिए ये एमओयू इसरो के साथ साइन किया गया है और इस एमओयू को फैसिलिटेट किया गया इंडिया की जो नोडल स्पेस ऑथराइजेशन बॉडी है, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre यानी कि इन स्पेस, इसके द्वारा। Who has been appointed as the acting Chief Justice of the High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh? Jammu और कश्मीर और लद्दाख के उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C Justice Tashi Rabstan है। तो देखिए जस्टिस ताशी राबस्तान, इन्हें एक्टिंग चीफ जस्टिस अपॉइंट किया गया है High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh, क्योंकि जो फिलहाल चीफ जस्टिस हैं यहाँ के अली मोहम्मद मागरे, ये रिटायर अब होने वाले हैं। आपको बता दें जस्टिस हाँ ठीक है, ये हो गया। अच्छा, एक और न्यूज़ है इसी से संबंधित, Appointment से ही संबंधित। जस्टिस दीपांकर दत्ता, इनको सुप्रीम कोर्ट का जज की शपथ दिलाई गई है chief justice of India D Y Chandrachud के द्वारा 12 दिसंबर को। देखिए दोनों न्यूज़ अलग हैं, ऊपर वाली जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख से संबंधित है, दूसरे वाली अलग है, ये सुप्रीम कोर्ट से संबंधित है। तो दोनों को एक साथ लिख दिया ताकि आपको पढ़ने में आसानी रहे। तो जस्टिस दीपांकर दत्ता, इन्होंने इन्हें शपथ दिलाई गई है सुप्रीम कोर्ट के जज के जज के तौर पर। किसके द्वारा? Chief justice of India D Y Chandrachud के द्वारा। आपको बता दें जो जस्टिस दत्ता है ये former Bombay high court chief justice हैं और अब सुप्रीम कोर्ट में इनके जज के तौर पर Appointment के साथ ही अब जो सुप्रीम कोर्ट की जो स्ट्रेंथ है ये 28 हो चुकी है और टोटल सैंक्शन स्ट्रेंथ कितनी है, 34 जजेस की है। आपको बता दें इनका जो कार्यकाल रहने वाला है ये 8 साल का रहने वाला है, या फिर जो इनका रिटायरमेंट होगा फरवरी 2030 तब तक, एट the age of 65। ठीक है। अच्छा, आपको जानना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस होते हैं ये 65 की एज में रिटायर होते हैं, जबकि हाई कोर्ट के जजेस हैं ये 62 की एज में रिटायर होते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर हम देखने वाले हैं। In which state Mainpuri located? Uttar Pradesh. Recently Mount Semeru volcano erupted in which recently erupted Mount Semeru volcano is located in which country? Answer is Indonesia. What is the marriageable age of a Muslim woman according to personal law in India? 15. Under the National Food Security Act 2013, what percentage of the urban population is entitled to subsidized food grains? Answer is 50%. Which organization in partnership with the state government of Kerala released the report titled Climate Investment Opportunities in India's Cooling Sector? Answer is WHO. The RBI on December 7 raised the policy rate by 35 basis points to 6.25%. How many basis points equals 1 percentage point? Answer is 100. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देख लें। Nobel Prize Day is observed every year on which day? Elon Musk loses the world's richest person title to whom as per Forbes? Which Indian airport in December has commissioned business jet terminal? Which country's parliament recently approved a law outlawing sex outside marriage? Who took charge as Secretary Department of School Education and Literacy, Ministry of Education? In November, the whale-shaped Airbus A300-600 ST or Beluga made its maiden appearance at which Indian airport? Some platforms of which railway station will be branded as Belkolu and Nourish as the railway has granted naming rights to an Uttar Pradesh based FMCG company BL Agro. तो इन सात क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा।
साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.